खबर ये आई है कि सलमान खान अपनी नई मूवी कभी ईद कभी दिवाली पर राम चरण जैसे बड़े स्टार को गेस्ट अपीयरेंस दिखाने वाले हैं। एक समय था जब साउथ से Bollywood काफ़ी आगे था, पर आज Bollywood को ही साउथ के आगे हाथ फैलाना पड़ रहा है। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब। काफ़ी समय से ये चर्चा हो रही है कि सलमान खान अपनी आने वाली मूवी कभी ईद कभी दिवाली को लेकर काफ़ी सीरियस है। जहां वो बड़े से बड़े स्टार को ले रहे हैं, वहीं छोटे-मोटे साइड रोल को हटा भी रहे हैं ताकि उनकी मूवी में किसी तरह की कोई कमी ना रह जाए। अब उन्होंने एक नया कदम उठाया है, वो है साउथ के हीरो राम चरण को अपनी मूवी में गेस्ट अपीयरेंस दिखाने का, क्योंकि उनको पता है अभी टाइम जो है वो साउथ वालों का है, क्योंकि साउथ की कोई भी मूवी रिलीज़ हो रही है तो वो हिट ही हो रही है, चाहे वो स्टोरी कैसी भी हो, चाहे एक्शन वाली मूवी हो या रोमांटिक वाली। पर Bollywood का भी पत्ता काफ़ी ढीला चल रहा है, Bollywood में अच्छे से अच्छी मूवी भी फ्लॉप हो रही है। इसलिए सलमान खान अपनी आने वाली मूवी कभी ईद कभी दिवाली के लिए कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते, इसलिए जितना हो सके वो चाहते हैं कि इस मूवी को हिट से हिट किया जाए। इसलिए साउथ के सुपरस्टार राम चरण को अपनी मूवी में दिखाया जा रहा है। वहीं हीरोइन की बात करें, Bollywood में अच्छे से अच्छे हीरोइन को छोड़कर उन्होंने साउथ की हीरोइन पूजा हेगड़े को चुना है। इससे आप समझ ही सकते हैं कि सलमान खान अपने आने वाली मूवी के लिए कितनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। आपका क्या विचार है उनकी इस मूवी के बारे में, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों।